हेलो प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप? आप सभी का आपके अपने परिवार quick tricks by Sahil sir पे स्वागत है। मतलब आप सोच नहीं सकते, as a teacher, as a math teacher, as a railway mentor, इतना दिनों से मैंने इंतजार किया है कि कब कोई मैं पेपर का प्रीवियस ईयर पेपर कराऊंगा railway के एग्जाम्स का, क्योंकि बहुत बहुत दिनों से इस चीज का इंतजार था और ये इंतजार अब खत्म होता हुआ नजर आ रहा है। जल्दी ही आपको नोटिफिकेशन भी देखने को मिलेगा। आज हम railway ALP RRB assistant loco pilot 2023-24 के लिए आगाज कल ही हो गया था और हर एक समय पर, हर एक वक्त पर आप सभी के लिए कुछ ना कुछ करते रहना ये मेरी आदत है। तो डेफिनेटली आज सबसे पहली शुरुआत पूरी टीम के द्वारा, मतलब मैं sahil sir मैथ के तौर पर अभी चार बजे इस सेशन के बाद चार बजे हरीश सर आपके लिए जनरल साइंस, साइंस का कैसा आता है पेपर, कैसे सॉल्व कर सकते हो, क्या-क्या कुछ यूनिक चीजें आती हैं क्या, वो बताने वाले हैं। और छह बजे रीजनिंग का आपके लिए पेपर होगा, उससे आपको तीनों सब्जेक्ट में एक आपको एक ओवरव्यू मिलेगा कि यार अब ऐसे एएलपी की तैयारी करनी है। तो आपसे जितने भी छात्र हैं जो एएलपी की प्रिपरेशन हमारे थ्रू करना चाह रहे हैं और स्टार्ट हमने कर दी है प्रिपरेशन कराना आरआरबी बैच में, वो तो आपको ज्वाइन करना ही है, लेकिन उसके साथ साथ जो एक्स्ट्रा एफर्ट्स हैं वो भी हम अब डालना आपके लिए शुरू करने वाले हैं। तो चलिएगा शुरुआत करते हैं आज के सेशन को। गणित में कैसे लाएं फुल मार्क्स और कैसा आता है पेपर, इन सब चीजों को जानते हैं और आप सभी तक इस पेपर की खूबसूरती को पहुंचाना चाहता हूं। चलिए, तो आपको मैं पहले पैटर्न बता देता हूं कि जनरल साइंस के आपको 20 क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, लेकिन ये कम या ज्यादा हो सकते हैं, ये ज्यादा भी हो सकते हैं, कम भी हो सकते हैं। मैथ के 20 क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, ये ज्यादा हो सकते हैं। रीजनिंग के 25 क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, ये कम या ज्यादा हो सकते हैं। और जनरल अवेयरनेस के भी आपके कम या ज्यादा हो सकते हैं। सर ऐसा क्यों? क्योंकि 75 क्वेश्चन का जो पेपर आता है वो आपका मिक्स आता है, मतलब ऊपर नीचे आ, कोई भी क्वेश्चन कभी भी कैसे भी आ सकता है। ठीक है मेरे दोस्तों, 60 मिनट का आपका ड्यूरेशन रहता है इस पेपर का। इसी तरह से सीबीटी टू में भी देखो मैथ्स आती है, general intelligence, general science, general awareness, और उसके बाद आपकी जो ट्रेड का पेपर होता है वो अलग से होता है बस। तो दोनों में सीबीटी वन और सीबीटी, सीबीटी वन और सीबीटी टू में ये वाला पोर्शन कॉमन है, मतलब अगर आप एक बार तैयारी कर रहे हो तो आपको दोनों सीबीटी वन और सीबीटी टू दोनों में पूरी पूरी मदद मिलने वाली है, अलग सिलेबस नहीं है, दोनों के लिए दोनों चीजें सेम रहने वाली हैं। ठीक है मेरे भाइयों, ये बात तो क्लियर हो गई। आप लोगों के लिए एएलपी के लिए railway का आरआरबी बैच आ चुका था पहले ही, करीबन एक महीने से तैयारी इसमें चालू हो चुकी है। आप सभी लोगों को जुड़ना है इस बैच में अगर सिलेक्शन लेना चाहते हो, क्योंकि मैं तो बहुत अच्छे से प्लानिंग करके पढ़ा रहा हूं, शांति से पढ़ा रहा हूं। आप सभी लोगों को अर्थमेटिक पूरा आपको वीओडी में मिल जाएगा, यानी कि रिकॉर्डेड में, क्योंकि वो करवा चुका हूं मैं। आज एडवांस में चालू हो जाएगा, तो दोनों ही सारी की सारी चीजें बढ़िया हो जाएंगी आपके लिए। दूसरी चीज आपके लिए क्या है, उसके अलावा आपको कुछ नहीं करना है, मतलब कोई और भी कहीं पैसा नहीं डालना, क्योंकि इसी में ही आपकी रीजनिंग, इसी में ही आपकी जीके, इसी में आपकी जीएस, सब कुछ कवर कर देंगे। हर टीचर बेहतरीन है। और आप जानते हो मैंने जो काम किया इस railway में, मैंने यही बोला है कि इस बार हर बच्चे का सिलेक्शन करवाना है। तो आप हमारे साथ आज जुड़ सकते हैं इस बैच में। आज आपको बताया था कि मैंने डेमो भी कल railway रिकॉर्ड ब्रेकिंग बैच इसका नाम है। और आप एएलपी के लिए, आरपीएफ के लिए, एनटीपीसी के लिए कोई अलग से नहीं लेना, इसी बैच में सब हो जाएगा आपका। तो ये बैच 2000 का है, लेकिन अगर आप आज जुड़ते हैं केवल आज आज के लिए, तो आपके लिए हेल्प 100 कैपिटल में विदाउट स्पेस लगाकर कूपन कोड लगाओगे ना, तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। कौन सी एप्लीकेशन पर मिल रहा है ये मेरा बैच? ये अपनी खुद के परिवार की एप्लीकेशन है, quick tricks by Sahil sir, ये खुद की एप्लीकेशन है। यानी कि अब आप इतने दिनों तक कहीं और कनेक्टेड थे, लेकिन अब आप अपने परिवार में आ चुके हो, अपने घर में आ चुके हो आप। तो quick tricks by Sahil sir application पर आपको ये बैच मिल जाएगा। आज आज रात तक का ये ऑफर है, लगा लेना जिसको भी जुड़ के तैयारी शुरू करनी है। सर हम अलग से बैच लेना चाहते हैं तो इंडिविजुअल बैच भी आप ले सकते हो, मैथ का लेना चाहते हो, जीके, जीएस, रीजनिंग सबका मिल जाएगा, है ना। तो उसमें भी आप हेल्प हंड्रेड लगाकर वो भी आप जुड़ सकते हो। तो आपको अपनी एप्लीकेशन पर जाना है, पेड कोर्स में जाना है और आप बैच में ले लेना। चलिए अब मैं पहले क्वेश्चन की शुरुआत करता हूं। मैं वो बताऊंगा, है ना, टेस्ट सीरीज के बारे में भी बता दूंगा। मैं मजा कर दूंगा आप लोगों के लिए, ये गारंटी है मेरी इस मंच के माध्यम से। ऐसा नहीं है कि मैं फ्री क्लासेस नहीं दूंगा, मैं फ्री क्लासेस भी दूंगा और मैं आपको तरीके से पेड में भी पढ़ाऊंगा, तरीके से पढ़ाऊंगा, लेकिन और दोनों में अंतर रहेगा। तो जो बच्चा दोनों जगह पढ़ रहा है वो गोली गेट बन जाएगा, समझ रहे हो, मतलब किसी से रुकने वाला नहीं है वो बच्चा। और सुनना, ये मैथ की क्लास है, इसके बाद अगली क्लास साइंस की क्लास है, और ये पूरी टीम जोरदार मेहनत कराने वाली है आपको, ये गारंटी है, समझ रहे हो मेरी बात। चलिए अब स्टार्ट करते हैं पहला प्रश्न। बहुत मजा आ गया पेपर को देखकर। तो क्वेश्चन आपके सामने है, आपका समय शुरू होता है, ये लीजिएगा। चलिए।
क्वेश्चन बड़ा प्यारा है, मतलब इसमें कुछ अलग है क्वेश्चन में, और वो बच्चे से प्रश्नों की गलती करवा सकता है। तो अभी मैं आंसर देख पा रहा हूं, पंकज, शुभम, सुदीप्ता और बीरू आ, और क्या कहते हैं आरती, इन सभी के आंसर आ रहे हैं। इसमें क्या अलग है, ऐसा क्या डिफरेंट है इस क्वेश्चन में, जरा देखते हैं। मैं क्वेश्चन को पढ़ता हूं। एक तपस है, एक अवि है, एक ऋषि है के बीच एक केक को बांटा गया सर। तपस को केक का एक बटे दो भाग मिला, ऋषि को एक बटे तीन भाग मिला, शेष अभि को प्राप्त हुआ। आप मुझे एक कॉमन सेंस बताइए, क्या यहां पर ऐसा ऐसा होगा कि ओवरऑल मैं एलसीएम छह ले लूं, एक बटे दो आपको किसका मिल गया, ये मिल गया तीन, एक बटे तीन किसको मिल गया, दो मिल गया, और क्या मैं एक बना सकता हूं, ये एक बचा, तो कितना भाग बच जाएगा, एक बटे छह भाग। कितना बच जाएगा, एक बटे छह कुल का। भाई इसका यही तो बचा हुआ है, ये शेष किसको मिल जाएगा, ये शेष आपका अभी को मिल जाएगा। और टोटल कितना माना था आपने, छह माना था। अब मैंने ऐसे सॉल्यूशन नहीं करवाना है आपको, और मैं ऐसे सॉल्यूशन करवाना भी नहीं चाहता। मैं आपको समझाना चाहता हूं कि इस क्वेश्चन को कैसे कर पाएंगे, कैसे समझ पाएंगे, और ऐसे क्वेश्चन बहुत आने वाले हैं। इसको कहते हैं फ्रैक्शन पर आधारित, भिन्नों पर आधारित प्रश्न। ठीक है, तो सर हमें पहले समझाओ क्या होता है। देखो, कभी भी कोई चीज होती है वो अपने आप में कितनी होती है, तो अपने आप में कोई भी चीज आपकी क्या होती है, मेथड नंबर वन, कोई भी चीज अपने आप में एक होती है। यहां सक्सेसिव है क्या, ये बता दो बस। क्या यहां सक्सेसिव लगेगा, क्या यहां पर सक्सेसिव लगेगा? नहीं लगेगा। क्यों नहीं लगा सक्सेसिव? क्योंकि सर इस प्रश्न में कहीं शेष नहीं लिखा हुआ है। इस प्रश्न में कहीं शेष लिखा होता कि शेष का एक बटे दो भाग ऋषि को मिलता है, इसको मिलता है, तो शेष कहीं नहीं लिखा हुआ है, वो केवल लास्ट में बचा हुआ भाग है, वो शेष नहीं लिखा हुआ कहीं पर भी। जैसे कि तपस को केक का शेष एक बटे दो भाग, ऋषि को शेष का एक बटे तीन, तो क्वेश्चन अलग हो जाता। आप मेरी बात समझ रहे हैं? तो क्वेश्चन ये अलग हो जाता, क्वेश्चन ये सेम नहीं रहता, फिर ये क्वेश्चन बिल्कुल अलग हो जाता शेष अगर होता तो। तो ये बात तो पहले क्लियर है कि शेष नहीं लिखा हुआ है। तो कोई भी चीज हमेशा एक होती है, तो तपस को एक बटे दो भाग, एक बटे दो भाग तपस को मिल रहा है, ऋषि को एक बटे तीन, किसका, कुल का, कुल का, कुल का, कुल का। चलिए, तो बस एक माइनस इसको सॉल्व करेंगे तो पांच बटे छह जाएगा, तो कितना बचेगा, एक बटे छह। ये इसका आंसर हो सकता है। आप में से किसी को कोई दिक्कत तो नहीं आई? आप में से किसी को कोई दिक्कत तो नहीं आई? ये चीज क्लैरिटी के साथ समझना बहुत जरूरी होता है। कई बार बच्चा इसमें भी गलती कर जाता है कि शेष नहीं पड़ता तो गड़बड़ हो जाएगी, या शेष नहीं है तो इसलिए डायरेक्टली घटा सकते हो। तो ये जो बचा हुआ भाग है ये अवी का भाग है, सिंपल। तो ये बचा हुआ भाग है, ये अवी का भाग है, सिंपल घट गया, बस खत्म बात। क्लियर है भैया कॉन्सेप्ट? हाँ या ना में एक बार जवाब दे दीजिए। किसी को किसी तरह की कोई समस्या? Method number one, method number two, method number two, कभी भी किसी हिस्से को बांट रहे हो तो हम क्या चाहते हैं कि यार ये इस तरह के फ्रैक्शंस ना आए, तो आप ये बताइए, अगर तपश को एक बटे दो मिल रहा है, ऋषि को एक बटे तीन मिल रहा है, तो आप दो और तीन का एक ऐसा गुणज मान लो जो आप कुल मान सको। तो आपने मान लिया कि यार कुल हिस्सा छह यूनिट है, कुल कितना है छह। अब इस छह का तपश को कितना मिला एक बटे दो, तो छह का एक बटे दो कितना हो जाएगा तीन, और इस छह का एक बटे तीन कितना हो जाएगा, क्योंकि छह का ही तो मिल रहा है कुल का, मैंने बोल रहा हूं ना कुल का, तो कुल कितना है छह, छह का एक बटे तीन, छह का एक बटे तीन हो जाएगा दो। अब बचेगा कितना, तो पांच तो हो गया, अब एक ही बचेगा बेचारा, एक बचा शेष। तो एक बचा शेष किसका, कुल का। तो आपके दोनों तरीके से मैंने प्रश्न को बताया, किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं आई पहले क्वेश्चन में, सीखने को मिल रहा है। एक बार यस या नो में जवाब चाहता हूं छात्रों, और railway के जितने भी छात्र हैं हुजूम लगा दीजिए, जोरदार जुड़ जाइए। इसके बाद आपकी साइंस की भी क्लास है और उसके बाद छह बजे रीजनिंग की भी क्लास है। अगला प्रश्न आपके सामने है कि निम्न में से किस संख्या का वर्गमूल एक अपरिमेय संख्या होगा, बताइए। अच्छे क्वेश्चन। देखिए भैया, वर्गमूल अपरिमेय, अगर आप ध्यान रखते हैं तो एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूं, जिंदगी में याद रखना कि जब भी, भी किसी संख्या का इकाई अंक लिख लो, जब किसी नंबर का या संख्या का यूनिट डिजिट, जब किसी संख्या का यूनिट डिजिट दो आ जाए, तीन आ जाए, सात आ जाए और आठ आ जाए, तो कभी भी पूर्ण वर्गमूल हो ही नहीं सकते, कभी भी पूर्ण वर्गमूल नहीं होंगे, कभी भी पूर्ण वर्गमूल नहीं होंगे। पॉइंट लिख लिया, यानी कि हमेशा आपके क्या रहेंगे, मतलब हमेशा नॉन परफेक्ट रहेंगे, नॉन परफेक्ट रूट होगा ऑलवेज। कब होगा? जब इकाई अंक दो तीन सात आठ है। तो हमेशा एक बात याद रखना, अपरिमेय संख्या क्या होती है? अपरिमेय संख्या जिसको हम इरेशनल नंबर बोलते हैं, इरेशनल नंबर वही नंबर होती है जो खुद नॉन परफेक्ट हो, खत्म बात। मतलब हाँ, नॉन परफेक्ट नंबर जो होता है ना, non perfect root, non perfect root यानी कि अपूर्ण मूल, अब वो चाहे अपूर्ण वर्गमूल हो, अपूर्ण घनमूल हो, कैसा भी हो, अपूर्ण मूल, अपूर्ण मूल क्या होगा आपका, हमेशा अपरिमेय कहलाएगा, अपरिमेय कहलाएगा। जैसे कि कभी भी आप लिख दो तीन प्लस रूट दो, अपरिमेय है, क्योंकि रूट टू नहीं निकाल सकते ना आप। अच्छा, कभी मैंने लिख दिया पांच, पांच रूट पांच का, पांच का घनमूल ये निकाल सकते हो क्या? नहीं निकाल सकते। तो ये क्या कहलाएगा? अपरिमेय कहलाएगा। ये अपरिमेय। अगर कभी मैं लिख दूं 125 का घनमूल तो क्या ये अपरिमेय है? नहीं, ये परिमेय है। परिमेय क्यों है? क्योंकि आप इसका घनमूल निकाल सकते हो जो कि 5 आ जाएगा, तो ये परिमेय हो गया। तो इसका मतलब इस प्रश्न का आंसर ए होने वाला है, क्योंकि यही एक इकलौता ऑप्शन है जिससे आप ये पता लगा सकते हो कि इसमें 8 इकाई का अंक आ रहा है और इसलिए इसका कोई वर्गमूल संभव नहीं है। कोई दिक्कत? अलग से कोई कोर्स नहीं लेना सीबीटी टू के लिए सचिन, और आज रात तक ही आपको हेल्प 100 वाला कूपन मिल रहा है, तो मैंने आपको पहले बता दिया था वो, ठीक है। अलग से कोई कोर्स एक रुपया भी नहीं खर्च करने की जरूरत है। और तरीके से अगर आपने मेरा मैथ फाउंडेशन पढ़ लिया, रीजनिंग का आकाश सर का बैच पढ़ लिया और साइंस का हरीश सर का, जीके का हरीश सर का बैच पढ़ लिया, तो आपको मजा आ जाएगा। मजा मतलब 100%, ठीक है। चलिएगा, हाँ, अब यहां तक क्लियर हो गई बात। अब आते हैं 2401। अब मैं 2401 के बारे में जानकारी देता हूं। तो 2401 किसका है? 2401 किसका है? 49 का वर्गमूल है। 1024 किसका वर्गमूल है? 32 का वर्गमूल है। और ये किसका है? 64 का वर्गमूल है। आपको कैसे पता? पता यार, है? ठीक है, क्लियर है my dear? समझ में आ रही है? हाँ, समझ में आ रही है बात। तो ये वर्गमूल है, तो इसलिए ये आपके परिमेय होंगे। चलिए, अब आता है प्रश्न पेपर में, आपके railway में ये प्रश्न बहुत पूछा जाता है, बहुत ज्यादा। आप मुझे बता देना सब कि सर जी 7 का चौथा रूट मैंने ले लिया, इसका परिमेयकरण गुणांक क्या है? परिमेयकरण गुणांक क्या होगा? रैशनलाइजिंग फैक्टर, याद आ रहा है? आया था ना 2018 में, याद आ रहा है? हाँ, नया नया आया था, हर बच्चे फंस गए थे। 2018 की बातें मेरे को अच्छे से याद है कि भैया इसका आपको परिमेयकरण गुणांक निकालना हो तो क्या होगा, यानी कि 7 के चौथे घात का, 7 के चौथे घात का परिमेयकरण गुणांक क्या होगा। तो आपका ये लॉजिक रहता है सर कि 7 की पावर इसको 1/4 कहते हैं हम, तो इसमें ऐसा क्या गुणा करूं, ठीक है, इसमें ऐसा क्या गुणा करूं कि ये आपकी जो संख्या है वो परिमेय बन जाए। कैसे करोगे बताओ इस क्वेश्चन को? तो 7 की घात 1/4 में 7 की घात 3/4 का गुणा करने पर, ऐसा क्यों सर? क्योंकि आप ये जानते हो एक ही, एक ही घात अगर m हो और गुणा एक ही घात अगर n हो तो ही आपका m प्लस एन बनता है। तो यहां अगर आपको परिमेय संख्या बनानी है, यानी कि 7 की पावर 1 बनानी है, तो क्या मैं ये कहता हूं कि यहां अगर 1/4 है तो यहां आपको 3/4 रखना पड़ेगा 7 की। और ये जो फैक्टर है इसी को ही हमने क्या कहा, इसी को ही हमने क्या कहा, परिमेय फैक्टर कहा, रैशनलाइजिंग फैक्टर कहा, और ऑप्शन में ऐसे दिया गया था, ऑप्शन में ऐसे दिया गया था। सर आपका बुक भी लेना होगा। हाँ मेरा बुक है railway का, मैंने बताया था railway, मैं, मैं railway maths by Sahil sir, ये आपको फ्लिपकार्ट पर मिल जाएगा। इसमें सारे प्रीवियस ईयर हैं, इसमें मैंने हर railway के एग्जाम के प्रीवियस ईयर डाले हुए हैं। पहले ही मैंने लॉन्च कर दी थी ये चार पांच महीने पहले ही, ठीक है। यही बुक बेस्ट है, इसके अलावा कुछ मत लेना, ठीक है। आइए आगे चलते हैं। अच्छा अब मैं एक क्वेश्चन देना चाहता हूं आप लोगों को। देखिए मैं पूछ रहा हूं आपसे कि बत्तीस का, बत्तीस का मुझे आईएफ बताइए, बत्तीस का आईएफ बताइए, आईएफ मत आरएफ बताइए, बत्तीस का आरएफ रैशनलाइजिंग फैक्टर क्या होगा, बत्तीस का रूट बत्तीस का रैशनलाइजिंग फैक्टर क्या होगा बताइए। हाँ रूट बत्तीस का आरएफ क्या होगा प्लीज। ठीक है भाई स्ट्रगल, ठीक है। तो आप ये देखते होंगे मेरे भाइयों कि सर बत्तीस की बात अगर आप करवा रहे हो हमसे तो हम ये कह सकते हैं सोलह दूनी बत्तीस, तो सोलह का तो आपने सॉल्व कर दिया चार रूट दो, तो ऐसा क्या गुणा करूं, तो मैं कहता हूं रूट दो का ही गुणा कर ले बस, क्योंकि रूट दो गुणा होते ही ये आपकी परिमेय संख्या बन जाएगी, यानी कि आठ बन जाएगा। तो इसलिए यहां आपका जो आंसर होगा वो रूट दो होगा। तो कभी भी आप जिंदगी में गलत तो नहीं करोगे ना, एक ऐसी संख्या, हाँ, ना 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 ना, मिनिमम आरएफ क्या होता है, एक छोटी से छोटी संख्या, एक छोटी से छोटी संख्या जिसका गुणा करने से क्या हो जाए, आपकी वो संख्या एक परिमेय संख्या बन जाए। बहुत अच्छा पॉइंट है यार, इसको इग्नोर मत करना। अगर कभी भी आपसे कोई पूछे कि परिमेयकरण रैशनलाइजिंग फैक्टर कैसे निकालना है, तो कोई भी छोटी से छोटी संख्या इसमें गुणा करूं जिससे कि वो आपकी परिमेय संख्या बन जाए, तो रूट दो से ही काम चल रहा है, चार रूट दो को गुणा करने की कोई जरूरत नहीं है। तो रूट दो होगा आंसर आपका, है ना, ना कि चार रूट दो होगा। अंडरस्टैंड, क्लियर हो गया कॉन्सेप्ट? प्लीज हाँ या ना में जवाब दें, और कैसा लग रहा है इतने दिन बाद railway का पेपर सॉल्व करना ये मुझे बताएं, क्योंकि टारगेट है फुल मार्क्स, फुल मार्क्स मतलब फुल बटे फुल। आइएगा अगला क्वेश्चन आता है आपके पेपर में इस तरह का, देखिए क्या आंसर देते हो आप, और पूरी थ्योरम भी एक्सप्लेन करूंगा।
अब देखिए, सबसे पहले प्रश्नों को पढ़ना जरूरी है, जिससे कि आपको ये पता चले कि यार ये ऐसा प्रश्न आता है और ये किस चीज पर बेस्ड है। कि उपरोक्त वृत्त में ये एक ऊपर वृत्त दे रखा है जिसमें एक चाप दे रखा है आपका ए बी को आपका स्पर्श रेखा जो डी है उससे डी बिंदु पर मिलता है और बढ़ाया जाता ए बी, ए बी की जो लंबाई है वो बारह है, ए बी की जो लंबाई है वो बारह है और डी की जो लंबाई है वो आठ है, डी की जो लंबाई है आठ है, तो आपको बी डी निकालना है। ये तो ऐसा लग रहा है अभी किया हुआ सा है, चलिए, है ना, ऐसा लग रहा है ना। देखो तो हम क्या कह सकते हैं सर, डीबी गुणा एडी बराबर डी स्क्वायर। चलिए, तो डीबी कितना है, एक्स है, और एबी कितना आ रहा है, बारह प्लस एक्स है, और डीई कितना आ रहा है, चौसठ, आठ का स्क्वायर। फॉर्मूला अच्छे से लिख देना कि जो स्पर्श रेखा का स्क्वायर होता है वो डीबी इंटू डीए के बराबर होता है। एक्स की वैल्यू निकालनी है सर, तो यहां आप चार रख दो, जैसे ही आप चार रखोगे तो सोलह चौके चौसठ हो जाएगा। चार रखते ही सोलह चौके चौसठ आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर है आज का ये क्या? ओ वेल डन। चलिए आइए अगला करते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, देखिए क्या कॉन्सेप्ट लगाओगे इसमें, कैसे चलेगा। गजब का क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। आपका समय शुरू करते हैं, देखते हैं। ऐसा हल्का पेपर नहीं आता है, आप देख लो। सर आपकी कृपा से आज मेरे पास जॉब है, सबके पास होगी डियर, और हम तो लगातार मेहनत कराने वाले अध्यापक हैं। <clears throat> चलिए <clears throat> तेरह मीटर एक लंबी एक सीढ़ी है, एक खिड़की तक पहुंचती है सर। अच्छा, तो एक सीढ़ी बनाते हैं पहले, तो एक सीढ़ी बनाओ सर, और जो सड़क के किनारे की किनारे सड़क के किनारे की जमीन से बारह मीटर ऊपर है, यदि इसके पाथ को उसी बिंदु पर रखते हुए सीढ़ी को दूसरी ओर लगाया जाता है। अच्छा, ऐसा क्वेश्चन है। जैसे कि मान लो ये सड़क है और सड़क पर ये एक दीवार बनी हुई है और एक ऐसी दीवार बनी हुई है यहाँ पर। क्वेश्चन को पढ़ना बहुत जरूरी होता है डियर, तो इसलिए आप समझिएगा। बोला जा रहा है कि तेरह मीटर लंबी एक सीढ़ी, यहाँ एक पॉइंट है आपका और इस पॉइंट से आपका ये मैंने सीढ़ी बना दी, इस पॉइंट से मैंने आपकी ये सीढ़ी बना दी और तेरह मीटर लंबी सीढ़ी है। और इस सीढ़ी को आपने क्या कर दिया, इस सीढ़ी को आपने इधर ट्रांसफॉर्म कर दिया।
चलिए ओके, बहुत अच्छा लगा मेरे को ये काम करते हुए। सीढ़ी की लंबाई बदलेगी क्या? सीढ़ी की लंबाई तो नहीं बदलेगी सर, ये भी तेरह ही रहेगी, अब यहाँ भी तेरह ही रहेगी। इस बिंदु से आपने पहले सीढ़ी यहाँ लगा रखी थी ऐसे, और फिर आपने इसको ऐसे रख दिया, ऐसे इस दीवार पे ऐसे अड़ा दी, ठीक है। अब ये जमीन से कितना था, बारह मीटर, ठीक है, और जब खिड़की तक पांच मीटर ऊंचाई तक पहुंचती है तो ये कितना आ गया, पांच आ गया। जमीन से बारह मीटर ऊपर है। अच्छा यहां पर बारह मीटर है, माफ कीजिए, यहां पर बारह मीटर ऊंचाई पर है। यहां पर सीढ़ी आ रही है बारह मीटर ऊंचाई पर, यहां पर सीढ़ी आ रही है पांच मीटर की ऊंचाई पर। बस किसको क्या समझ में आ रहा है यहां पर इतना करने के बाद कि सर ये नब्बे डिग्री है, यहां पर आ जाएगा सर पांच, पांच बारह तेरह, यहां पर आ जाएगा सर पांच बारह तेरह। तो इन दोनों किनारों के बीच की दूरी पूछी गई है आपसे, तो आंसर आ जाएगा सत्रह। सर ये क्या कंसेप्ट है? कभी भी राइट एंगल ट्रायंगल लगता है तो पाइथागोरस तो सुना ही होगा, भूले तो नहीं हो ना। तो ये सड़क की चौड़ाई निकालने का तरीका है। तो अभी तो चलो अच्छी अच्छी चीजें थी कि पांच बारह तेरह आपकी समझ में था, लेकिन अब आपको ट्रिपलेट आने चाहिए। और आप लोगों को बता दूं कि ट्रिपलेट पेपर में बहुत काम आएंगे आपके। तो चलिए ट्रिपलेट लिखना सीखते हैं, और ट्रिपलेट यही काम आने वाले जो मैं लिखा रहा हूं। तो अभी से ही अपने आप क्या करना शुरू कर दो, एक शॉर्ट नोट्स बनाना शुरू कर दो। अभी से ही आप अपने एक शॉर्ट नोट्स बनाना शुरू कर दो। अब यहां देखिएगा ट्रिपलेट कैसे काम आते हैं। ट्रिपलेट्स, ट्रिपलेट्स, ट्रिपलेट्स क्या होता है, लगते कब है, जब भी पाइथागोरस होता है 90 डिग्री, ये राइट एंगल ट्रायंगल बनता है, तो ये आपका आधार है, ये आपका परपेंडिकुलर है और ये आपका हाइपोटेनियस है। तो कभी भी कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस आपके लंब का स्क्वायर होगा। कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर होगा। इसी को ही हम आपके ट्रिपलेट को बोलेंगे। तो क्या हम यहां से शुरुआत कर सकते हैं कि सर पहला ट्रिपलेट मेरे को जो याद आ रहा है तीन चार पांच याद आ रहा है, इसको अगर दो से गुणा करोगे तो एक आएगा छह आठ और दस, इसको तीन से गुणा करोगे तो एक आएगा सर नौ बारह और पंद्रह, और ऐसे आप कितने ही ट्रिपलेट निकाल के रख सकते हो। आराम आराम से समझाया जा रहा है, किसी को दिक्कत नहीं आनी चाहिए, और किसी को अगर स्लो लग रहा हो तो मेरे को बता देना। चलिए आइए, लेकिन समझ में आना चाहिए, उसमें अगर कोई दिक्कत है वो भी बता देना, क्योंकि कई बार कुछ नए बच्चे भी आते हैं और जो पहले पढ़ चुके होते हैं उनको लग रहा है सर आता है, लेकिन ठीक है रिलैक्स होकर पढ़ते हैं, सीखना पर्पज है, है ना, और घास काटना पर्पज नहीं है और ना काटी जाएगी कभी भी, ठीक है। सर सीबीटी में ट्रेड के लिए कौन पढ़ाएगा? देखो भाई अभी के लिए नॉन टेक्निकल की तैयारी मैं करवा रहा हूं, धीरे धीरे ट्रेड का भी मैं टीचर्स आ रहे हैं उनसे भी बात, उनसे भी आपको पढ़वाऊंगा, लेकिन अभी थोड़ा उसके लिए समय लगेगा, है ना। लेकिन वो उस बैच में जो आरआरबी बैच है उसमें आपको नॉन टेक्निकल ही मिलेगा, ये ध्यान रखना। आइए अब बात करते हैं हम आ, आगे। अब मैं आता हूं पांच बारह तेरह, इंपोर्टेंट चीजें हैं लिखा रहा हूं, प्लीज ध्यान देना मेरे भाइयों, है ना। पांच बारह तेरह, सात चौबीस पच्चीस, सात चौबीस पच्चीस। और क्या क्या होता है बताओ, याद तो भूल तो नहीं गए? आठ पंद्रह सत्रह, नौ चालीस इकतालीस, याद आ रहा है? इंपोर्टेंट भी बता दूंगा। ग्यारह साठ और इकसठ, बारह पैंतीस सैंतीस, बारह पैंतीस सैंतीस, तेरह चौरासी और पिचासी, तेरह चौरासी और पिचासी, ठीक है, सोलह तिरसठ पैंसठ, सोलह तिरसठ और पैंसठ, और अपना ये हो जाएगा सर बीस इक्कीस और उनतीस, बीस इक्कीस और उनतीस, एक सौ उन्नीस, एक सौ बीस, वन सिक्सटी नाइन, अट्ठाईस पैंतालीस तिरपन, अट्ठाईस पैंतालीस तिरपन, अड़तालीस पचपन तिहत्तर। ये जितने भी मैंने लिखवा दिए इनसे बाहर आज दावा कर रहे हैं sahil sir आपसे, इनसे बाहर कोई भी ट्रिपलेट पेपर से बाहर नहीं जाएगा, ये हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है। इनसे बाहर किसी भी पेपर में नहीं जाएगा, लिख लो। अभी से ही हथियार देना शुरू कर रहा हूं आपको, ये मैथ के हथियार हैं जो हमेशा काम आएंगे। चलिए, इनसे बाहर एक भी ट्रिपलेट नहीं जाएगा, सब याद होना चाहिए। ओके, प्रॉमिस। आगे चलो, अगला क्वेश्चन देखिए। लो, जिसका था तुम्हें इंतजार, आ गया बहुलक का क्वेश्चन वही बार। चलो भैया क्या होगा। अब देखा गया सर यदि बहुलक और माध्यिका का अंतर, तो ये कभी भी एक रिलेशन होता है, जो रिलेशन होता है क्या, ये मॉड बराबर, मॉड बराबर आपका होता है सर तीन इंटू मीडियन माइनस का टू इंटू मीन, तीन इंटू मीडियन माइनस का टू इंटू मीन। मॉड को बोलते हैं बहुलक, नहीं पता तो मीडियन को बोलते हैं माध्यिका, और, और इसको बोलते हैं मीन को बोलते हैं माध्य। और मेरे सभी प्यारे railway छात्रों, इसको भी आप लिख लो। आगे से हम इन चीज़ों को इस तरह से करेंगे कि मीन को हम एक्स के ऊपर बार लिखा करेंगे, ठीक है, और मॉड को हम जेड लिखा करेंगे, मॉड को हम जेड लिखा करेंगे, और मीडियन को हम एम लिखा करेंगे। ये नोटेशन होते हैं, ये चीज़ें शॉर्ट फॉर्म में लिखने में काम आते हैं आपके, है ना, तो उससे आपको भी मदद मिलेगी और पेपर में भी जल्दी सॉल्व होगा। तो अभी से ही वो चीज़ें बनाना शुरू कर दो आप। यहाँ दिया क्या है सर, बहुलक और माध्यिका के बीच का अंतर, तो बहुलक जेड होता है और माध्यिका को एम बोला, तो जेड माइनस एम बराबर दो है, ठीक है। अब आपको माध्यिका और माध्य में निकालना है, तो माध्यिका और माध्य में अंतर निकालना है तो बहुलक को रख दो, यानी कि फॉर्मूला क्या है कि जेड बराबर three M minus two X के ऊपर बार, इस वाली समीकरण से z का मान रखने पर, z का मान क्या रखोगे, टू प्लस का m बराबर three m minus two bar. तो यहां पर हमने देखा कि टू बराबर two m minus two x के ऊपर बार, टू से टू कॉमन ले लिया तो माध्यिका और माध्य का जो अंतर आ रहा है वो एक आ रहा है, माध्यिका और माध्य का जो अंतर आ रहा है वो एक आ रहा है, माध्यिका और माध्य का जो अंतर आ रहा है वो एक आ रहा है। कैसा लग रहा है? ओके ओके, गुड गुड है, गुड है, अच्छा लगा तो कभी भूलोगे नहीं, और इससे करने में देखो शॉर्टकट हो जाएगा अपने आप, तो इन चीजों को लिखना अभी से शुरू कर दीजिए आप, ठीक है। अब बताइए सर निम्न में से कौन सी एक ट्रायंगुलर संख्या नहीं है? देखो यार, मतलब ये चीजें railway की अलग खुशबू देती है, हर एक क्वेश्चन railway की अलग खुशबू दे रहा है। आप ये महसूस कर पा रहे हो? मैं महसूस कर पा रहा हूं क्योंकि मैं तो आदत, मुझे तो आदत है, ठीक है, मैं महसूस कर पा रहा हूं। आप देखिए कि कौन सी एक संख्या यहां पर ट्रायंगुलर नंबर नहीं है, बताइए। देखिए कौन सी एक संख्या ट्रायंगुलर नंबर नहीं है। अब ट्रायंगुलर नंबर होती क्या है गुरुजी? ट्रायंगुलर नंबर वही संख्या होती है जो एक बिंदी बनाए, फिर तीन बिंदी बनाए डायरेक्ट, फिर तीन बिंदी के बाद में ट्रायंगल के लिए फिर और नीचे तीन बिंदी, फिर एक बिंदी, फिर दो बिंदी, फिर तीन बिंदी और फिर उसके बाद चार बिंदी। तो इस तरह की जो संख्याएं होती हैं वो ट्रायंगुलर नंबर होती हैं। तो या सेटिस्फाइड कर सकते हो आप खुद को, हाँ, जैसे कि एक आ गया, दूसरी निकालने के लिए दो जोड़ दो तीन हो गया, तीसरी निकालने के लिए तीन जोड़ दो कि छह हो गया, चार जोड़ दो कि दस हो गया, ऐसे चलती जाएगी। तो देखो तीन है, यस, पांच नहीं है सर, पांच नहीं है बस, क्योंकि पांच से तो निकल चुके ना, पांच तो आ भी नहीं सकती। तो पांच आपकी ट्रायंगुलर नंबर नहीं है, पांच आपकी ट्रायंगुलर नंबर नहीं है। सर इसको निकालने का कोई फॉर्मूला है? बिल्कुल है कि कभी भी अगर आपको ट्रायंगुलर नंबर निकालनी हो तो फॉर्मूला होता है n into n plus one by two, यानी कि n क्या रखेंगे, पहली ट्रायंगुलर नंबर निकालनी है तो चेक कर सकते हैं, आ, एक आ रही है सर, दूसरी निकालनी है तो चेक कर सकते हैं, आ, तीन आ रही है सर, तीसरी निकालनी है तो चेक कर सकते हैं, छह आ रही है। तो ऐसे आप निकाल निकाल के देख सकते हो, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन करके दिखाएं आपको, करिए। ये देखिए अब क्या खुशबू है इन क्वेश्चनों की यार, तरसते थे हम इन क्वेश्चनों को करवाने के लिए, है ना। अब देख लीजिए करवा पा रहे हैं आप सभी लोगों को इसी माध्यम से। आइए, बोला जा रहा है सर x माइनस पांच एक सम संख्या है, x एक वास्तविक संख्या है, बताइए x माइनस पांच एक सम संख्या है और x कोई भी एक वास्तविक संख्या ले लो, तो मैं आपसे ये कहता हूं कि x का मान अगर मैं सात ले लूं तो तो x minus पांच यानी कि सात माइनस का पांच यानी कि दो, क्या एक सम संख्या हो जाएगा? हाँ, ये एक सम संख्या हो जाएगा, मैं संतुष्ट हूं। आप में से किसी को कोई समस्या? क्वेश्चन जैसा बोला वैसा ही तो करेंगे आप, ठीक है। अब अगर x सात हो गया तो x को अगर मैं सात रख रहा हूं तो सात माइनस का पंद्रह, पूछा गया माइनस का आठ, तो क्या पूर्णांक है? हाँ, पूर्णांक तो नेगेटिव भी होते हैं, जीरो भी होते हैं और पॉजिटिव भी होते हैं, पूर्णांक तो तीनों होते हैं। चलिए, x सात माइनस का दस, क्या ये एक और इंटीजर आ रहा है? माइनस का तीन, यस, विषम पूर्णांक है, यस। तो क्या मैं कह सकता हूं कथन वन और कथन टू दोनों पर्याप्त हैं? कथन टू पर्याप्त है लेकिन केवल कथन वन अपर्याप्त है। दोनों कथन एक और दो पर्याप्त नहीं है, क्या हम बोल पा रहे हैं? तो हम ये कह सकते हैं भाई कि x को अगर डिसाइड करना है तो मेरे हिसाब से ये वाला पहला वाला इसका कोई दम नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर आप सम और विषम में बात कर रहे हो, सुनना बात को, तो रेफरेंस पूर्णांक होना नहीं, पूर्णांक तो वैसे भी आता। तो आपसे मैं कहूंगा कि कथन टू पर्याप्त है, केवल कथन एक अपर्याप्त है। कथन एक का कोई लॉजिक नहीं है, बोथ आंसर गलत हो जाएगा ना। आप मेरी बात को समझ रहे हो ना, लॉजिक है भाई, इसलिए कहता हूं कि क्वालिटी क्वेश्चन मिलेगा railway में आपको। कौन समझता है हल्का है? हाँ, लॉजिक बताऊं, दोबारा सुनना चाहते हो लॉजिक क्या है इसके पीछे? इसके पीछे लॉजिक क्या रहेगा मैं दोबारा बताऊं आप लोगों को, मैं समझाता हूं, आ जाओ। लॉजिक ये है कि अगर आप ये पहचानना चाहते हो कि भाई x सम संख्या होनी चाहिए, तो x आपका क्या होना चाहिए? x आपका एक विषम पूर्णांक होना चाहिए। तो ऐसा कहां लिखा हुआ है कि भाई x यहां पर कुछ भी रखोगे तो पूर्णांक ही आएगा? तो इस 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 स्टेटमेंट का, इस पहले वाले स्टेटमेंट का x पर निर्भरता, डिपेंडेंसी नहीं है। आप चेक कर लो चाहे तो, गलत कह रहा हूं क्या मैं? भाई आप पहले वाले स्टेटमेंट में x कुछ भी रख दो वो हमेशा सही रहेगा। तो जब x पर डिपेंडेंसी नहीं है तो मैं क्या उसका झक मराऊं क्या? अगर पहला मेरे को दे देता और दूसरा गलत दे देता तो मैं फिर भी अपर्याप्त बोलता, क्योंकि डिपेंडेंसी ही नहीं है। जिस स्टेटमेंट पर x की वैल्यू रखने से कोई फर्क ही ना पड़ रहा हो तो उसका क्या मतलब है यार? हाँ, पहला ऑप्शन खत्म, इसलिए दूसरा वाला पर्याप्त है, पहला वाला अपर्याप्त है। ओके, अच्छा है ना? अगला क्वेश्चन देखो, इसी तरह का है, मजा आ रहा है ना, ऐसे आएगा। और आप इंटरेस्टेड हैं तो बहुत अच्छी तरह से पढ़ाया जाएगा आपको, पढ़ो बस अच्छे से, करो अगला क्वेश्चन। पुष्पेंद्र, उसकी भी आपको जो भी क्लैरिफिकेशन है ना, कितने का डिप्लोमा है, कैसे है, वो सब क्लैरिफिकेशन आपको नोटिफिकेशन में मिलेगी और कुछ दिन बाद ही आ जाएगा, चिंता ना करना।
<clears throat> कंपनी एबीसी की बिक्री कैसी रही सर, बताओ, मैं देखता हूं एक बार। तो पहला स्टेटमेंट है कि यार ऐसा है कि कंपनी एबीसी में पिचहत्तर हजार साबुन सत्तर रुपए के हिसाब से बेचे, तो यहां से भी बिक्री निकल सकती है। और उत्पादन के क्षेत्र में एबीसी के पास कोई दूसरा उत्पाद ही नहीं है, तभी अच्छा अगर कोई मैं इसने पूरी कंपनी की बिक्री पूछी है और इसने तो केवल एक उत्पाद बताया है कि भाई साबुन, साबुन के बारे में बताया, लेकिन यहां ये स्टेटमेंट अगर दूसरा नहीं होता तो क्या आप ये बता पाते कि कुल बिक्री कितनी है कंपनी की? बताओ, क्या आप बता पाते आप? सर पेड में एडवांस चालू कर दीजिए, अब हो जाएगा युगल अपने आप ही, अब नंबर सिस्टम चालू हो जाएगा उस पेड में। अभी टाइम स्पीड डिस्टेंस चल रहा है, आपको ज्वाइन करके पढ़ना शुरू कर देना है। सभी बच्चों को आज ज्वाइन कर लेना है अपना आरआरबी बैच, सभी को जिसको railway की तैयारी करनी है प्रॉपर बेसिक से तरीके से, है ना। हाँ चलिए, तो आज आपका मैं कोड भी बता चुका हूं, अपनी application quick tricks by Sahil sir पर जुड़कर हेल्प हंड्रेड लगा देना, H E L P one double zero, ये केवल आज रात तक वैलिड रहेगा, फिर आप लगा लेना जो भी है, ठीक है। अच्छा ये बताओ, मैं मुद्दे पर आता हूं, यहाँ कहाँ चले गए हम लोग, आइए। मैं क्या कह रहा था, उत्पाद के क्षेत्र में एबीसी के पास कोई दूसरा उत्पाद है नहीं है। अगर ये स्टेटमेंट नहीं होता तो क्या मैं पूरी कंपनी की बिक्री बता पाता? नहीं, नहीं बता पाता। इसलिए मेरे लिए दोनों ही सफिशिएंट हैं। बी ऑप्शन आंसर होगा। अब ऐसे क्वेश्चनों की बिना प्रैक्टिस करे आप सही कर सकते हो क्या? मैं अगर आपकी जगह हूं और मैं अगर स्टूडेंट हूं तो मैं तो नहीं कर सकता, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, बिना प्रैक्टिस के सही नहीं हो सकते ये क्वेश्चंस। ओके, अगला करिए। और प्रैक्टिस मैं आपको कराऊंगा बढ़िया तरीके से, हम यहाँ प्रैक्टिस कर ही रहे हैं, है ना, अपने चैनल पर। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अभी इसके बाद साइंस की भी क्लास है, साइंस की इसके जस्ट बाद ही है, मतलब चार बजे, और छह बजे रीजनिंग भी है। बढ़िया पढ़ो, मजा आ जाएगा आपको टीचर से पढ़ के। करिए अगला। सर एक रेलगाड़ी नब्बे किलोमीटर की चाल से सौ मीटर लंबे पुल को पार करती है दस सेकंड में। अब आप देखो पुल को पार कर रही है तो रेलगाड़ी की खुद की लंबाई भी होगी। पुल कितना लंबा है? सौ मीटर। तो दूरी बराबर चाल, चाल कितनी है? नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा। उसको मीटर पर सेकंड में बदलना जरूरी होता है। मीटर पर सेकंड में दस सेकंड में पार कर रहा है, खेल खत्म। अठारह पंजे नब्बे, ये आ गया ढाई सौ। तो आपकी जो रेलगाड़ी की लंबाई आ जाएगी वो आ जाएगी डेढ़ सौ। पच्चीस इंटू दस, ढाई सौ में से सौ गड़े डेढ़ सौ, वेरी गुड, बहुत बढ़िया मीटर खींच रहे हो। सोलह सौ रुपए की राशि को छह साल की अवधि के लिए पांच परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज पर अर्जित ब्याज कितना होगा? पेन नहीं चलाना है, साधारण ब्याज है ना, तो देखिए छह पंजे तीस परसेंट इसका, तो सोलह तिया अड़तालीस। कभी भी ध्यान रखना प्रिंसिपल का डायरेक्टली are गुणा टी थर्टी परसेंट, फोर्टी एट, चार सौ अस्सी, चार सौ अस्सी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा सही है सर? निम्नलिखित में से कौन सा सही है बताइए। तो कैसे करोगे? कभी भी दो फ्रैक्शन आ जाएं ऐसे घबराना नहीं है। जैसे उनतीस बटे छह लिखा हुआ है और तैंतालीस बटे बारह लिखा हुआ है। एक तरीका तो ये है कि इस डिनोमिनेटर को बराबर कर लो, दो से ऊपर नीचे गुणा कर दिया तो साफ साफ पता लग गया कि अट्ठावन 43 से बड़ा होता है। अब से सात साल बाद विराट मो, विराट मोहिंदर से दोगुना बड़ा होगा। पांच साल पहले मोहिंदर की आयु विराट की आयु की दो बटे पांच से एक साल कम थी, तो विराट की वर्तमान आयु क्या है? अच्छा क्वेश्चन है, लैंग्वेज बेस्ड है, तो आप लड़ाई कंसेप्ट लगाने की कोशिश मत करना। हाँ, क्यों करोगे काम होगा, सिंपल लेकर चलो, इक्वेशन बनाकर वेरिएबल बनाओ। अब से सात साल बाद विराट मोहिंदर से दुगना बड़ा है, तो मैंने सात साल बाद की बात कर रहा हूं, सात साल बाद, या ऐसा कर देता हूं मैं कि वर्तमान में आ, वर्तमान में विराट जो है एक्स का है मान लीजिए, तो सात साल बाद विराट मोहिंदर से दुगना बड़ा होगा, तो सात साल बाद विराट मोहिंदर मोहिंदर सात साल बाद से दुगना बड़ा होगा। गलत कह रहा हूं क्या? बोले नहीं, सही है। तो मोहिंदर कितने का हो जाएगा? मोहिंदर भाई इतने का हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन देखो भाई, एक तरीका उल्टा भी है, विराट की अगर वर्तमान आयु ले लूं फिर कर लूं तो भी हो सकता है वैसे, लेकिन चलो ठीक है, पूरा ही सॉल्व करवा देते हैं और क्या करें। विराट की आयु को मैंने मान लिया सात साल बाद, मोहिंदर को भी मैंने बोल दिया सात साल बाद, और उसके आयु का दुगना हो गया। ये पहली इक्वेशन मैं बना लेता हूँ। आप में से किसी सज्जन को कोई समस्या? यहाँ से अगर मैं इसको सॉल्व कर रहा हूँ तो v प्लस सेवन बराबर टू एम प्लस का फोर्टीन, और यहाँ से देखो v माइनस का टू एम बराबर सेवन।
पहली इक्वेशन मैंने बनाई है आराम से। दूसरी इक्वेशन है पाँच साल पहले, पाँच साल पहले मोहिंदर की आयु, पाँच साल पहले मोहिंदर की आयु विराट की आयु के दो बटे पाँच से एक साल कम थी। किसी को कोई दिक्कत है क्या? जब भी आप इक्वेशन बनाते हैं तो खुला होके बनाइए, मतलब डरना नहीं है। लेकिन विराट की पाँच साल पहले है ना, हाँ, की आयु से एक साल कम थी। तो m माइनस का फाइव बराबर टू वी अपॉन पाँच माइनस का टू माइनस का वन, m और माइनस का टू वी अपॉन फाइव बराबर पाँच में से तीन गया तो दो, तो फाइव एम माइनस का टू वी बराबर दस। दूसरी इक्वेशन, मेहनत करवा दी पूरी है, कर रहे हैं पर और क्या करेंगे। तो गुरुजी ऐसा करो टू से गुणा कर दो, जैसी टू से गुणा करोगे व्यवस्था बैठ जाएगी, दोनों को जोड़ मारो और जोड़ती देखो ये m बराबर कितना आ रहा है, ये चौबीस आ रहा है, और m बराबर अगर चौबीस आ गया तो निकल जाएगा सर, ये निकाल लो कहीं भी रख दो। m बराबर अगर चौबीस आ गया तो चौबीस दूनी अड़तालीस और दस अट्ठावन, अट्ठावन और चार बासठ, तो बासठ में से सात चले गए तो पचपन, तो विराट पचपन साल का हो गया। आ भाई साहब बहुत तगड़ा क्वेश्चन है। हाँ सर फाउंडेशन लिए हैं, आ, मैच हरी से मिलेगा क्या? हाँ फाउंडेशन लिया है मैं, हाँ हरी सर का इंडिविजुअल बैच ही मिल जाएगा आपको। आज अगर जुड़ते हो तो हेल्प हंड्रेड लगा देना, डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखना भाई आपका, ये देखो ये क्वेश्चन कैसा लगा आपको? बारहवां अच्छा क्वेश्चन था, मतलब मेहनत तो पूरी करवाई ली। लॉजिक क्लियर हुआ ना कि जैसे देखो पांच साल पहले की बात की गई ना तो दोनों ही पांच साल पहले चले जाएंगे, सात साल बाद की बात करोगे ना तो दोनों ही सात साल बाद चले जाएंगे, ये ध्यान रखना। ये गलतियां नॉर्मल बच्चा कर लेता है जनरली। ओके अगला क्वेश्चन करिए, आराम से करना, सीखने तो हैं, सीखने तो हैं ही, आराम से करो, है ना। अच्छा क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है, सीखने को मिलेगा भाई, है ना। अब स्विमिंग पूल में, स्विमिंग पूल को तीन टैंकर हैं सर एबीसी के माध्यम से दस घंटे में भरा जाता है। हम्म तीनों टैंकरों के माध्यम से। अब टैंकर सी टैंकर बी से दुगना तेज है, टैंकर सी जो है टैंकर बी से दुगना तेज है और टैंकर बी टैंकर ए से दुगना तेज है। तो मैं ये कह सकता हूं ये दो कर दो, ये चार कर दो और ये एक कर दो, कोई दिक्कत? और ये तेज मतलब एफिशिएंसी है ये, हाँ। और तीनों टैंक मिलकर कितना टाइम लेते हैं? तो देखो सर सात, सात की क्षमता है और दस घंटे लेते हैं, तो टोटल टंकी की कैपेसिटी इतनी हो जाएगी। और ए अकेला भरेगा तो सत्तर घंटे लेगा अकेला ए, क्योंकि ए की क्षमता का भाग कर दिया बस। क्योंकि आप ये जानते हैं जो भी कैपेसिटी हो या काम हो, जो भी आप मानते हो वह आपका टाइम इनटू एफिशिएंसी के बराबर होता है।
वही किया, वेरी गुड यार, आपने तो सही किया आंसर, बहुत अच्छा लग रहा है। अच्छा, पंद्रह तीन सौ छिहत्तर का वर्गमूल होगा, कैसे करोगे? भाग विधि से करना है ना, अच्छा लगेगा, वही विधि अच्छी है। पंद्रह तीन सौ छिहत्तर का वर्गमूल क्या होगा सर? देखो पंद्रह तीन सौ छिहत्तर की बात हम कर रहे हैं, तो पंद्रह तीन सौ छिहत्तर आपको सबसे पहले क्या बनाना है, दो का जोड़ा बनाना होता है पीछे से। अब यहाँ एक सौ तिरपन के आसपास आप पहुंच सकते हो तो पहुंच जाओ। मैंने देखा सर बारह एक सौ चौवालीस, हाँ बारह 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 एक सौ चौवालीस। तो पहली बात तो देखो ये ऑप्शन तो खत्म ही हो गया। अब जैसे ही एक सौ चौवालीस यहाँ लगाओगे तो ये कितना आ जाएगा, नौ आ जाएगा यहाँ, और फिर सेवेंटी सिक्स को पूरा उतार लिया जाता है, वर्गमूल है ना इसलिए, और बारह को यहाँ जोड़ दिया जाता है, तो बारह और बारह कितना हो गया, चौबीस। अब ऐसा बताओ मेरे को चौबीस के पहाड़े में ऐसा क्या रखूं जिससे कि नौ सौ छिहत्तर के आसपास पहुंच जाऊं। बोले यार इसमें क्या सोचना इतना यार, चार रख दो और क्या, एक सौ चौबीस आंसर भी आ गया। तो इससे अच्छा तरीका कुछ हो सकता है क्या बताओ? मतलब आप रट के ट्रिक भी लगा रहे हो ना तो वो भी बकवास है। सर मैं मैथ के आपके दो फाउंडेशन बैच हैं, कौन सा है? railway वाला है ना, railway वाला, और एक आरआरबी बैच है जो कंप्लीट है, है ना, उसमें सारी सब्जेक्ट्स हैं। ओके, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ये लीजिएगा आप, है ना। साझेदारी, साझेदारी, उमर और अविनाश ने क्रमशः इतने इतने हजार रुपए इन्वेस्ट करके एक साझेदारी शुरू कर दी, लेकिन वित्तीय समस्या के कारण अविनाश ने आठ महीने बाद अपना निवेश वापस ले लिया। बोले यार मैं नहीं लगा सकता, तो पहले बारह माह का लाभ दोनों में किस अनुपात में बांटा जाएगा? तो देखो इन्वेस्टमेंट का रेशो क्या है, एक तो आपका उमर है और एक अविनाश है। इन्वेस्टमेंट आ रहा है सर पांच दूनी दस और पांच तिया पंद्रह, ये इनके इन्वेस्टमेंट का रेशो है। अब आठ महीने बाद अपना निवेश वापस निकाल लिया अविनाश ने, वो उसने आठ महीने तक लगाया और इसने बारह महीने तक लगाया है। तो अब आप देख लो सर बारह दूनी चौबीस और बारह आठ तिया चौबीस, तो एक अनुपात एक में प्रॉफिट आपका बांटा जाएगा बराबर अनुपात में।
प्रॉफिट हमेशा इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम के हिसाब से बांटा जाता है। सर गुरुजी क्लास के, के बाद, हाँ इंग्लिश में मिस्टेक है, ठीक है, ठीक कर लो, हिंदी के हिसाब से कर लो। सर सिविल इंजीनियरिंग वाले के लिए अभी यार उसमें कुछ लिखा नहीं है शुभम, इसलिए मैं बोलने से भी कतरा रहा हूँ, हो सकता है कि प्रॉपर नोटिफिकेशन में कुछ आ जाए, है ना। तो अभी उसमें उसमें तो सिविल नहीं लिखा था, देखो टू बी ऑनेस्ट। अगला क्वेश्चन देखिए, एक लंबवृत्तीय शंकु का आयतन जिसके आधार की त्रिज्या और आधार की त्रिज्या इसकी ऊंचाई की एक तिहाई है। अब शंकु में जो आधार की त्रिज्या है, त्रिज्या है ऊंचाई की एक तिहाई है, ठीक है, और एक गोले के आयतन के बराबर है, तो शंकु की त्रिज्या और गोले के आयतन का अनुपात, गोले की त्रिज्या का अनुपात, तो शंकु की त्रिज्या हो जाएगी, आयतन बराबर कर दो एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर और एच की वैल्यू भी आप रख दिया आपने थ्री आर, अनुपात चार बटे तीन पाई कैपिटल आर का क्यूब। भाई दोनों की रेडियस अलग अलग होंगी ना, तो पाई से तो पाई कट गया और तीन से भी कट गया, पाई से पाई भी कट गया। तो मैं यहाँ देख रहा हूँ छोटा आर क्यूब और बड़ा आर क्यूब बराबर हो रहा है मेरा केवल चार बटे तीन, और मैं शंकु की त्रिज्या और इसमें निकालूंगा तो ये मेरे पास आंसर आएगा सर चार का और तीन का रूट क्यूब, ये ऑप्शन नंबर डी। क्वेश्चन बड़ा है, बढ़िया। हाँ हाँ सेम ही आदर्श है ना, मैथ सेम है, बाकी अलग सब्जेक्ट अलग है, है ना। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ये लीजिए, अच्छे से करना इसको कवर है ना भाई, अच्छे से कवर करना, आपको देखो चीजें सीखने को मिल जाएंगी काफी सारी। क्वेश्चन है टाइम एंड वर्क से। सीबीटी टू में भी बिल्कुल सेम पैटर्न रहता है, बिल्कुल परेशान नहीं होना है, यही तैयारी आगे काम आने वाली है बहुत अच्छे से। और मैं पूरी तैयारी एक ही बैच में, आरआरबी बैच में आपको करवा भी रहा हूं, प्रैक्टिस मैं फ्री करवाऊंगा, प्रैक्टिस का मैं कभी कोई चार्ज नहीं करूंगा, और वह भी काम की है, दोनों ही अपनी जगह जरूरी होती हैं। मैं प्रैक्टिस का कोई चार्ज नहीं करूंगा, बस जो अगर मैं मेहनत कर रहा हूं बेसिक कॉन्सेप्ट्स जीरो लेवल से तैयार कराने में, फाउंडेशन तैयार कराने में, वो मेरा काम उस बैच में चल रहा है, जिसको पढ़ना है वो पढ़ सकता है, ठीक है। चलिए आइए, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, सारे टीचर्स आपके लिए मेहनत करने के लिए तैयार हैं, अच्छा मेहनत करेंगे, ठीक है ना। आप अपने परिवार, बड़े भाई समझकर आप जो भी है वो बोल सकते हैं, है ना, ध्यान रखना। मजदूरों के दो प्रकार हैं, पहले प्रकार के मजदूर और दूसरे प्रकार के मजदूर से तीन गुना ज्यादा कर एफिशिएंट है, मतलब है ना। टाइप वन, टाइप वन वाला मजदूर और टाइप टू वाला मजदूर, दो मजदूर हैं और बोला जा रहा है कि तीन गुना एफिशिएंट है, three ratio one, okay, three ratio one है। पहले प्रकार के बारह मजदूर किसी काम को, तो टाइप वन के बारह मजदूर किसी काम को दस दिनों में करते हैं। इसी कार्य को पूरा करने के लिए चार पहले प्रकार के और आठ दूसरे प्रकार के, तो चार आपके पहले प्रकार के और आठ आपके दूसरे प्रकार के, कितना समय लगाएंगे अभी बता देता हूं। बस अब रख दो वैल्यू और क्या है। टाइप वन का एफिशिएंसी कितना है, तीन है, तो तीन गुणा बारह गुणा दस बराबर चार तिया बारह और आठ एकम आठ और टाइम, तो बीस से काट दो, छः बार अठारह दिन लग जाएंगे। अच्छा है ना, अच्छा लग रहा है ना, सच बताना सर आपके मैथ स्पेशल। आप मेरा railway फाउंडेशन बैच करना है ना संकेत, मैं भी दिखा दूंगा आपको अभी, है ना, कैसे क्या करना है मैं सब बता दूंगा अभी। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, ये करिए। ये देखो, ये भी आता है, प्रोबेबिलिटी भी आता है। किसी थैले में लाल और नीले रंग की गेंदों की संख्या का अनुपात कांस्टेंट है। लाल और नीले रंग की गेंदों की संख्या का अनुपात कांस्टेंट है, मतलब बदल नहीं रहा है। तो चौवालीस अगर लाल गेंद थे तो नीले छत्तीस थे, तो चौवालीस और छत्तीस का जो अनुपात है, जैसे कि ये कितना आ रहा है, ग्यारह अनुपात नौ, ये लाल गेंदे हैं, ये नीली गेंदे हैं। तो अब ये बोला गया है सर नीली गेंदें अगर चौवन हो जाएं तो लाल गेंदें छियासठ हो जाएंगी, क्योंकि ये भी छह गुना हो रहा है और ये भी छह गुना हो जाएगा। क्या बोलती है पब्लिक? बोले यार गुरु जी गजब कर दिया गुरु जी, ये बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, ये मुझे प्रोबेबिलिटी लग रहा था, जबकि ये नॉर्मल रेशियो का क्वेश्चन है। क्लियर? अगला करिए, चलिए। दो अंकों की वह संख्या ज्ञात कीजिए जिसमें अंकों का गुणनफल, दो अंकों की संख्या ज्ञात कीजिए जो इसके अंकों के गुणनफल की तीन गुना है। दो अंकों की वह संख्या ज्ञात कीजिए जो इसके अंकों के गुणनफल की, दो अंकों की एक संख्या ऐसे होती है, दो अंकों की संख्या ऐसे होती है, बोला क्या जा रहा है कि दो अंकों की वह संख्या ज्ञात कीजिए जो इसके अंकों के गुणनफल की तीन गुना है, यानी कि संख्या को लिखा ऐसे जाता है और जो उसके अंकों के गुणनफल की तीन गुना है।
बहुत बढ़िया यार। अब ये तो मेरे को समझ में नहीं आ रहा। मैं इतना चाहता हूँ कि अगर मैं ऐसी संख्या देख रहा हूँ तो अंकों के गुणनफल की तीन गुना है, तो अंकों का गुणनफल कितना आ रहा है? अट्ठारह तिया अठारह तिया चौवन नहीं है, यहाँ आ रहा है कितना? तीन, तीन तिया नौ और बारह, बारह तिया छत्तीस और छः तिया अठारह। दो अंकों की वह संख्या जिसके अंकों के गुणनफल की तीन गुना है, अंकों के गुणनफल की अठारह तिया चौवन, तीन चौके बारह, बारह तिया छत्तीस, अंकों के गुण, अरे भाई बत्तीस का तीन गुना है क्या? नहीं। एक गुना दो का तीन गुना है क्या? नहीं। तीन गुणा छः का तीन गुना है क्या? नहीं। दो गुणा चार का तीन गुना है क्या? हाँ। तो डी आ तो गया। तो इतनी माथाफोड़ी क्यों करते हैं, क्यों करें बताओ, काहे जर बता रही है? हाँ क्वेश्चन में मज़ा आ रहा है नहीं आ रहा, कैसा फीलिंग आ रहा है प्लीज़ बताना यार। मेरे को अमेजिंग लग रहा है, हाँ अच्छा लग रहा है मेरे को। हाँ आप लोगों के लिए आज हम उतरे हैं मंच पे। चलिए सर, टेक्नीशियन के लिए ट्वेल्थ प्लस पीसीएम चलेगा? हाँ टेक्नीशियन का अभी क्लैरिफिकेशन नहीं दिया उन्होंने तेजिंदर। टेक्नीशियन में आ सकता है ट्वेल्थ प्लस पीसीएम आ जाए, क्योंकि दो अलग अलग पोस्ट होती हैं। एएलपी में अभी बोला नहीं है। और मैं ऊपर से क्लैरिटी ले रहा हूँ, जो मेरे वो लगे हुए हैं स्टूडेंट्स लगे हुए हैं एलपी में, उनसे मेरी लगातार बातचीत चल रही है। मैंने उनसे पूछा है कि सिविल वालों का क्या आ रहा है, कैसे क्या है, ठीक है। अब बोला जा रहा है सर अब से तीन साल के बाद घरत्री की आयु यूनिश की आयु के दुगने से आठ वर्ष कम होगी। अब से तीन साल बाद घरत्री की आयु, ओह यूनिस की स्पेलिंग देखो, <laughs> घरत्री, अब से तीन साल बाद घरत्री की आयु यूनिस की आयु के दुगने से आठ साल कम होगी। अब से तीन साल बाद, मैं तीन साल बाद ही हूं, मैं तीन साल बाद ही हूं, ये ध्यान रखना आप। और इसको और अच्छे तरीके से करता हूं। तीन साल बाद घरत्री की आयु यूनिस, और मैं यूनिस की आयु को एक्स मान लेता हूं, तो अपना जो धरती है, धरती की आयु यूनिस की आयु के दुगने से, यूनिस की आयु के दुगने से आठ साल कम। ये तीन साल बाद है, तो वर्तमान में तो प्लस तीन कर दो, प्लस तीन कर दो, चुपचाप, है कि नहीं भाई? ये वर्तमान आ गए बस अपन, अब ये प्रेजेंट हो गया, अब अब ये प्रेजेंट हो गया, क्योंकि तीन साल बाद, ओ माफी चाहता हूँ, ये तीन साल बाद है ना, तो तीन घटाना पड़ेगा, तीन घटाना पड़ेगा ना भाई, हाँ सही है सही है। तो ये प्रेजेंट हो गया भाई, ठीक है। अब प्रेजेंट में इन दोनों का योग दे रखा है, तो इन दोनों का योग दे रखा है, तो थ्री एक्स ग्यारह और तीन चौदह बराबर सिक्सटी वन, थ्री एक्स बराबर कितना हो रहा है सेवेंटी फाइव, एक्स बराबर कितना हो रहा है पच्चीस। तो धरती की वर्तमान आयु क्या है, पच्चीस दूनी पचास, पचास में से ग्यारह गए तो थर्टी नाइन, थर्टी नाइन। मजा आ रहा है? अभी चार बजे आपकी साइंस की क्लास भी है, फटाफट से इन क्वेश्चनों को और निपटाते हैं फटाफट। चलिए दो बाईस क्वेश्चन आए बताओ, जबकि पैटर्न में बीस दे रखे थे, मैंने कहा था ना कि ज्यादा ऊपर आते रहते हैं। अब ये क्वेश्चन अच्छा है, क्वेश्चन को पढ़कर बताओ क्या लगेगा। किसी कक्षा में नौ छात्र और कुछ छात्राएं हैं, मतलब नौ आपके बॉयज हैं और कुछ आपकी गर्ल्स हैं। किसी परीक्षा में छात्रों के प्राप्तांक, जो छात्रों के प्राप्तांक है वो बारह हैं और छात्राओं के चौदह हैं, यानी कि नौ बॉयज हैं और बाकी की गर्ल्स हैं। इनका एवरेज आपको बारह दे रखा है, इनका एवरेज आपको चौदह दे रखा है और कुल मिलाकर तेरह पॉइंट एक है। तो चौदह में से तेरह पॉइंट एक जाएंगे तो पॉइंट नौ और इसमें से जाएंगे तो एक पॉइंट एक, तो पॉइंट से पॉइंट हटाया, नौ अनुपात ग्यारह आया। ठीक है सर, तो क्या हम ये कह सकते हैं कि नौ तो नौ, यहां ग्यारह, तो कुल छात्र हो गए ग्यारह और नौ बीस, कुल छात्र हो गए ग्यारह और नौ बीस। अच्छा लग रहा है क्या? अरे बताओ यार, ढेर सारा प्यार चाहिए और चैनल को बड़ा करते हैं, मजा करते हैं और सिलेक्शन करवाते हैं सभी का। इस बार ये मैंने ठाना है कि इस बार सिलेक्शन करवाना है, बस नई एनर्जी नई स्फूर्ति के साथ में। अंतिम प्रश्न उड़ाइए और फिर साइंस की क्लास में आपका आगमन होगा। हाँ नेहा, मैं कर रहा हूं, कुछ करता हूं प्लान। अमित सही करो यार, अमित गलत कर रहे हो। बीस आंसर आ रहा था ना अपना भी, हाँ बीस ही आएगा आंसर। देखो 9.5% वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर कोई राशि छह वर्ष में इतनी हो जाती है। कोई भी राशि अगर इतनी हो जाती है तो ये ब्याज है कि अमाउंट है? ये आपका अमाउंट है, ये आपका क्या है? अमाउंट है। और अमाउंट को हम मिश्र धन बोलते हैं। कौन सा धन? मिश्र धन। ठीक है, तो सर जी नौ पॉइंट पाँच अठारह उन्नीस या सत्तावन, सत्तावन परसेंट तो ब्याज आ रहा है, आर गुणा टी सत्तावन परसेंट ही तो आ रहा है, और अमाउंट हो जाएगा एक सौ सत्तावन, एक सौ सत्तावन बराबर नौ सौ बयालीस, और ये मेरे हिसाब से छह बार जा रहा है छह सौ, तो आपका जो प्रिंसिपल आएगा छह सौ रुपये आएगा।
कैसा लगा इतने दिनों बाद कुछ railway का ऑथेंटिक प्रैक्टिस करके? हाँ, वैसे तो हम डेली 11 बजे सीटीएम भी आपको लेना है। जो बच्चे अभी इस इवेंट को देख रहे हैं तो एक फ्री प्रैक्टिस अपन की लगातार चलती है। और कौन आप में से कौन कौन बच्चा सीटीएम का जानता है, बहुत पुराना वही वाला, हाँ वो अभी भी चल रहा है, ठीक है। चलिए साथ के साथ अभी 5 बजे साइंस का भी है कि कैसा पेपर आता है ये भी जान लो, जरूरी है। सर बहुत अच्छे से आपको बताने वाले हैं कि कैसा पेपर आता है, कैसे सॉल्व कर पाओगे। देखते हैं रीजनिंग का सर पेपर सॉल्व करवा के बताएंगे कि यार ऐसे क्वेश्चन आते हैं, तो अभी 6 बजे उनकी क्लास है, ठीक है। तो ये क्लासेस में जाइए। और कल आपका डेमो भी है, मतलब कल जो बच्चे कैलेंडर की डेमो देख सकते हैं, 4 बजे कल डेमो भी होगा। किनका? आकाश सर का, इसी चैनल पर, है ना, अपने इस चैनल पर। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, यह the best team आपके लिए है। सिलेक्शन के लिए इतना तो पढ़ना ही पड़ेगा, बेसिक से लेकर एडवांस मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस सब आपको आरआरबी बैच में मिलेगा। कोई अगर क्वेरी है तो आप इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सअप कर देना eight double zero five six six three one zero one पर। और ये अपनी एप्लीकेशन है quick tricks by Sahil sir, इसको डाउनलोड कर लो, अभी डाउनलोड कर लो, चीजें आपके लिए बेहतर हैं। आज रात तक अगर आप हेल्प 100 लगाते हो तो कैपिटल में लगाते हो तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा 100 रुपए का, जो भी बहुत जेन्युइन है, जो अभी तक नहीं दिया था किसी को, ठीक है। तो आप अभी कॉमनली लगा सकते हो उसे। अगर आप इंडिविजुअल बैचेस में जाना चाहते हो, जैसे मैथ मैथ का लेना चाहते हो तो मैथ में भी लग जाएगा वो, साइंस का लेना चाहते हो तो साइंस में भी लग जाएगा, तो साइंस का भी अलग से आप बैच ले सकते हो, है ना, अलग से अगर लेना है। रीजनिंग का भी अलग से ले सकते हो, उस सब में हेल्प 100 लग जाएगा। जीके का अलग से ले सकते हो। और अगर आप एक बैच ले रहे हो तो उसमें सब मिल जाएगा, मैथ, रीजनिंग, जीके और जीएस सब, ठीक है। चलिए, और टेस्ट सीरीज चाहिए कई बच्चों को, तो टेस्ट सीरीज railway के लिए अपन ने test series quick tricks test series मैंने एप्लीकेशन बना दी है अपनी एक, क्विक ट्रिक्स टेस्ट सीरीज, तो वहां से आप railway की टेस्ट सीरीज भी ले सकते हो। यहां पर आप जाओगे, आपको F I R S T first hundred code लगाना है टेस्ट सीरीज के लिए, तो उसमें भी आपको railway की टेस्ट सीरीज, railway में गए, NTPC group D, ALP, ALP में सीबीटी 2, साइकोमेट्रिक टेस्ट, सबकी टेस्ट सीरीज है, साइको की, एनटीपीसी, कांस्टेबल, आरपीएफ की। तो railway का पूरा पैकेज भी आप ले सकते हो। तो railway का अगर पूरा पैकेज लेते हो तो चार सौ निन्यानवे रुपए का है, जिसमें अगर आप एफ I R S T लगाते हो और वन डबल जीरो, तो ये आपको तीन सौ निन्यानवे का ही पड़ेगा। मैंने लगाया होगा आगे, हाँ ये रहा। तो ये, ये टेस्ट सीरीज की एप्लीकेशन है जिसका नाम क्या है, क्विक ट्रिक्स टेस्ट सीरीज। मैं दोबारा बताऊं, क्विक ट्रिक्स टेस्ट सीरीज, ठीक है, क्विक ट्रिक्स टेस्ट सीरीज, ये टेस्ट सीरीज वाली है। और कोर्स किस पे मिलेगा, quick tricks by Sahil sir पर। कोर्स किस पे है, quick tricks by Sahil sir पर। sahil sir ने बहुत काम कर दिया पीछे से आपके, आपको पता ही नहीं है, ठीक है। हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, लगातार देते रहेंगे एडवाइस आपको। अब मैं आपको बता देता हूं कि कैसे आप ले सकते हो बैच। देखिए एक बार, एक बार चेक कर लीजिए कैसे ले सकते हो, मैं दिखा देता हूं।
कहाँ था वो, ये रहा। देखो अपनी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना, ठीक है। प्ले पेड कोर्स में चले जाना, पेड कोर्स में जाओगे तो देखो ये रहा आरआरबी बैच तीसरे नंबर पे, बाय नाउ पे चले जाना, उसमें देखो एक कूपन का ऑप्शन आएगा, अप्लाई कूपन, उसमें लगाना है कूपन आपको, ठीक है। और अगर यहाँ पर सारे बैच आपको दिख जाएंगे, बढ़िया पढ़ाई करो, श्योर सिलेक्शन के लिए हमारे साथ जुड़ो आरआरबी बैच में, ठीक है भैया। चलिए ओके, बैच का मैंने बता दिया पूरा आपको। और सर मैथ का फाउंडेशन कब से स्टार्ट होगा? सूरज हो तो गया, मैथ का फाउंडेशन में अर्थमेटिक ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है, आपको शुरू से पढ़ना है बस, ठीक है। अब आप जाइए, अभी इसके बाद साइंस की क्लास है, साइंस की क्लास में जाओ और मस्त पढ़ाते हैं सर, एक बार आप जाकर देखो। All the best, take care, love you all. Sir science foundation का पीडीएफ नहीं पूरा मिलेगा राहुल, चिंता ना करना, ओके। चलिए bye bye. Sir individual batch English, हाँ इंग्लिश का इंडिविजुअल बैच अभी ऑफर में ही चल रहा है, इंडिविजुअल इंग्लिश का भी आप ले सकते हो, ओके बाय बाय। ओके मिलते हैं, है ना। कैसा लगा सेशन कमेंट करके बताना, ढेर सारा प्यार देना, और बस आप सभी लोगों को मैं बहुत अच्छे से तैयारी करवाऊंगा, बिल्कुल टेंशन मत लेना आप लोग, ओके।